Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ moong dal की बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही स्पेशल रेसिपी, जिसे एक बार खाएंगे तो हफ्ते में तीन चार दिन बनाकर ज़रूर खाएंगे। तो दाल को बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया एक कप दाल, मूंग की दाल है ये, और इसे एक पैन में हमें हल्का भूनना है। इसे लगातार चलाते रहना है और लगातार चलाते हुए इसे हल्का सुनहरा भून लेना है। दाल को भूनने से दाल थोड़ी बहुत स्वादिष्ट हो जाती है और इसकी बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। तो दाल हमारा भुन चुका है, हमें इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। फ्लेम को करते हैं ऑफ और इसमें डालते हैं थोड़ा पानी। पानी को डालकर हमें क्या करना है, गर्मा गर्म दाल में जब पानी डालते हैं तो दाल हमारा बहुत अच्छी तरह से फूल जाता है और इसे भिगो कर आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। तो जब तक दाल हमारा फूलता है तब तक हमें दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया एक कढ़ाई और उसमें डाला दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और सबसे पहले डालते हैं थोड़ी सी हींग और एक तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च उसे तोड़कर बीच से ले लेते हैं और एक छोटी चम्मच जीरा। इसे लेकर हमें एक से दो मिनट के लिए चलाना है। जीरा जब भुन जाए तो हमें क्या करना है, एक चम्मच लेना है अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी डालकर एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेते हैं। तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी हमने एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया। अब इसे भूनने के बाद इसमें डालते हैं कुछ सूखा मसाला। तो यहाँ पे हमने लिया दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। तो सूखे मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पे डाला एक टमाटर। टमाटर को हमने बारीक काट के रखा है और इसे इसे भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेते हैं जब तक कि टमाटर हमारा पूरी तरह से गल ना जाए। तो टमाटरों के साथ हमने मसालों को अच्छे से भून लिया। अब यहाँ डालते हैं हाफ कप हमने यहाँ पे लिया है फ्रोज़न मटर और इसे भी मसालों के साथ एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं। अगर आपके पास सीज़न वाला मटर हो तो आप टमाटर के साथ ही डालकर मसालों के साथ भून सकते हैं। तो मटर को भूनने के बाद हमने जो दाल को भिगो के रखा था हमने उसे चार पांच पानी से अच्छे से धो लिया। अब सारी दाल को हमें ले लेना है और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है मसाले के साथ और एक दो मिनट के लिए इसे भी भूनते हैं। मसालों के साथ इसे अच्छे से भूनने के बाद हमने यहाँ पे चार कप पानी गर्म करने के लिए रखा है और साथ ही यहाँ पे हमने दो हरी मिर्ची लिया जिसे मैंने बीच से चीरा लगा दिया है और यहाँ दाल में हमने चार कप गर्म पानी करके डाल दिया। पानी हमेशा गर्म ही डालें जिससे कि दाल हमारा स्वादिष्ट बनता है। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक देते हैं और 10 से 15 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकने देते हैं। तो लीजिए 15 मिनट हो गए। दाल को हमने 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लिया। दाल हमारी बहुत अच्छे से पक गई है। अब ये काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है।
तो हमें इसे अच्छे से करना है मिक्स और इसे थोड़ा पतला करने के लिए यहाँ पे थोड़ा पानी और लेंगे। तो हमने एक कप गर्म पानी और लिया और इसे अच्छे से करते हैं मिक्स और इसमें एक दो उबाल आने देते हैं। तो पानी डालने के बाद हमने इसे एक दो मिनट के लिए अच्छे से उबाल लिया। दाल अच्छे से पककर तैयार हो गया है। बस ऐसा ही दाल हमें चाहिए। आप पानी यहाँ अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लास्ट में यहाँ पे हमने डाला एक छोटी चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी चीनी। इसे डालकर अच्छे से करते हैं मिक्स। तो लीजिए तैयार हो गई है हमारी मसालेदार मूंग की दाल। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो आप भी इसे बनाना और खाना और बताना आपको ये कैसी लगी। अगर पसंद आई होगी तो इसे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। इस दाल को आप गर्मा गर्म चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा के साथ, किसी के भी साथ खा सकती है। सबके साथ बहुत ही लाजवाब लगता है। तो आप भी इसे बनाएं, खाएं और कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसी लगी। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.